कक्षा आठ विज्ञान अध्याय नौ jantuon mein janan। तो इसमें देखो, पाचन, परिसंचरण और श्वसन, इस तरह की कुछ क्रियाएं हैं जो मनुष्य जीवित रहने के लिए करता है और उसकी इन्हीं क्रियाओं को हम उसकी उत्तरजीविता कहते हैं। यानी जीवों को जीवित रहने के लिए पाचन भी करना पड़ता है, परिसंचरण भी और श्वसन प्रक्रम करना पड़ता है, तो उसे हम उत्तरजीविता कहते हैं। तो इन क्रियाओं के साथ साथ प्रत्येक जीव जनन जैसी क्रियाएं भी करता है। तो जनन क्या होता है? जनन ऐसा प्रक्रम है जिसके कारण किसी भी जीव की जाति की निरंतरता बनाने में उसकी सहायता होती है। यानी जनन जो है जाति की निरंतरता बनाने के लिए बहुत आवश्यक है। यह एक ऐसे जीवों की पीढ़ी दर पीढ़ी निरंतरता बनाए रखना सुनिश्चित करता है। तो जीवों में जनन बहुत ज़रूरी है, बहुत महत्वपूर्ण है। ये जीवों की निरंतरता बनाए रखता है। इस धरती पे जितने भी जीव जंतु हैं वो अपने जैसे नए जीवों की उत्पत्ति करते हैं जनन के कारण। जनन के कारण ही इस धरती पे मनुष्यों की जाति इतने लाखों सालों से जीवित है। तो जो भी जीव जनन करेगा उसकी जाति ऐसे ही आगे बढ़ती जाएगी। फिर उसके बाद जनन की विधियाँ, जनन की विधियाँ। तो अब हम देखते हैं, अपने आसपास देखते हैं, हम जंतुओं के बच्चे देखते हैं। जैसे मुर्गियाँ अंडे देती हैं और अंडों से चूजे निकलते हैं। ऐसे ही इल्ली या कैटरपिलर होता है, जो तितली के बच्चे होते हैं या अंडे देती हैं, वो उनसे फिर आगे इल्ली बनता है, यानी उसका बच्चे को हम इल्ली या कैटरपिलर कहते हैं। बिल्ली के बच्चे को बिलोटे कहते हैं, कुत्ते के बच्चे को पिल्ले कहते हैं। तो ये बच्चों को ही जन्म देती हैं। तो इस तरह से हमारे पास जंतुओं की जनन की दो विधियाँ होती हैं। तो पौधों की में भी जनन की दो विधियाँ होती हैं, वैसे ही jantuon mein janan की दो विधियाँ होती हैं। सबसे पहले लैंगिक जनन और अलैंगिक जनन, दो तरह की विधियाँ हैं जनन की, लैंगिक जनन विधि और अलैंगिक जनन विधि। तो सबसे पहले हम लैंगिक जनन विधि करेंगे। तो उससे पहले आपको क्या करना है, ये टेबल भरना है कि जैसे मनुष्य के बच्चे को क्या कहते हैं, शिशु, बिल्ली के बच्चे को बिलोट। तो इसी तरह से ये आपने पूरा करना है। फिर उसके बाद है लैंगिक जनन। अब लैंगिक जनन क्या होता है? लैंगिक जनन में जंतुओं में नर और मादा में विभिन्न जनन अंग होते हैं। पौधों की ही तरह जंतु भी नर और मादा युग्मक बनाते हैं, जो संलयित होकर युग्मज बनाते हैं। यह युग्मज विकसित होकर नया जीव बनता है। इस प्रकार जनन जिसमें नर और मादा युग्मक का संलयन होता है उसे लैंगिक जनन कहते हैं। तो लैंगिक जनन क्या होता है? ऐसा जनन जिसमें नर और मादा युग्मक का संलयन होता है और नया जीव बनता है, उसे लैंगिक जनन कहते हैं। तो लैंगिक जनन में देखो, जो मनुष्य के जनन भाग हैं उनके बारे में पढ़ेंगे अब हम। तो ये है नर जनन अंग। तो नर जनन अंग में क्या होता है? एक जोड़ी वृषण होता है, यानी एक जोड़ी का मतलब है इसमें दो वृषण होते हैं, दो शुक्राणु नलिकाएं होती हैं और एक शिशन होता है। तो नर जनन अंग में हमारे पास तीन मुख्य चीज़ें होती हैं, उनमें एक, एक जोड़ी वृषण, दो शुक्राणु नलिका और एक शिशन। जो वृषण होता है, वृषण का क्या काम होता है? ये युग्मक उत्पन्न करता है जिसे शुक्राणु कहते हैं। ये वृषण जो है लाखों शुक्राणु उत्पन्न करते हैं और शुक्राणु जो होते हैं बहुत छोटे होते हैं, लेकिन प्रत्येक में एक सिर होता है, एक मध्य भाग होता है और एक पूंछ होती है। यानी शुक्राणु बहुत छोटे होते हैं लेकिन फिर भी उसमें एक सिर भी होता है, मध्य भाग भी होता है, पूंछ भी होती है। जो शुक्राणु होते हैं एक कोशिका के होते हैं, तो हर शुक्राणु में कोशिका के सामान्य संगठक पाए जाते हैं। यानी हर एक शुक्राणु छोटा है लेकिन कोशिका के सभी अंग पाए जाते हैं, जैसे उसमें कोशिका भित्ति, कोशिका झिल्ली है या केंद्रक है। तो ये शुक्राणु का चित्र बनाया गया है यहाँ पे, इसमें ये चित्र सिर है, ये मध्य भाग है और ये इसकी पूंछ है। तो ये चित्र आ जाता है बनाना और इसके तीनों भागों के नाम आपको पता होना चाहिए। तो जो शुक्राणु है उसकी पूंछ का क्या काम है? वो शुक्राणु को गति प्रदान करता है, विभिन्न दिशाओं में गति कर सकता है ये पूंछ की वजह से। फिर उसके बाद है मादा जनन अंग। तो मादा जनन अंग में क्या होता है? मादा जनन अंग में भी जैसे नर जनन अंग में हमने देखा, तो मादा जनन अंग में एक जोड़ी अंडाशय होते हैं, नर जनन अंग में एक जोड़ी वृषण थे, लेकिन यहाँ एक जोड़ी अंडाशय है, अंडवाहिनी है और गर्भाशय है। तो इसके भी ये तीन भाग होते हैं इसमें मादा जनन अंग में। तो जो अंडाशय होता है उसका क्या काम होता है? जो अंडाशय होता है मादा युग्मक उत्पन्न करते हैं। जो अंडाशय होते हैं वो क्या करते हैं, मादा युग्मक उत्पन्न करते हैं, जिसे अंडाणु कहते हैं। तो जैसे चित्र में दिखाया गया है ये अंडाणु है। स्त्रियों में प्रति मास दोनों अंडाशयों में से किसी एक अंडाशय से एक विकसित अंडाणु निर्मोचन होकर अंडवाहिनी में चला जाता है। और इसमें क्या होता है, हर एक महीने में स्त्रियों में क्या होता है, अंडाशय से, यानी दो अंडाशय होते हैं, उनमें से किसी एक अंडाशय से एक अंडाणु निकलता है और अंडवाहिनी में चला जाता है। और इसमें गर्भाशय क्या होता है, गर्भाशय वह भाग है जहाँ शिशु का विकास होता है, उसे हम गर्भाशय कहते हैं। तो शुक्राणु की तरह अंडाणु भी एक कोशिका का होता है। तो शुक्राणु भी एक कोशिका का होता है और अंडाणु भी एक कोशिका का होता है। फिर उसके बाद है निषेचन। निषेचन में क्या होगा, निषेचन जनन का यह पहला चरण है जिसमें शुक्राणु और अंडाणु का संलयन होता है। शुक्राणु यानी नर का शुक्राणु और मादा का अंडाणु जब आपस में मिलते हैं तो उसे संलयन कहते हैं। जब शुक्राणु अंडाणु के संपर्क में आते हैं तो उनमें से एक शुक्राणु अंडाणु के साथ संलयित हो जाता है। शुक्राणु और अंडाणु का यह संलयन निषेचन कहलाता है। यानी जब शुक्राणु और अंडाणु का संलयन होता है, आपस में मिलते हैं, तो उसे निषेचन कहते हैं। निषेचन के समय शुक्राणु और अंडाणु संलयित हो जाते हैं। निषेचन के परिणाम स्वरूप युग्मज बनते हैं। तो ये आपने नोट करना है, जब भी शुक्राणु और अंडाणु आपस में मिलते हैं तो निषेचन होता है और निषेचन के कारण युग्मज बनता है। तो जैसे आपको ये चित्र में दिखाया गया है, तो ये शुक्राणु है और ये अंडाणु है। तो जब शुक्राणु और ये अंडाणु आपस में मिलेंगे तो ये निषेचन क्रिया होगी और निषेचन क्रिया के बाद देखो ये अंडाणु और शुक्राणु आपस में मिल गए हैं तो ये युग्मज बन गया। तो इस तरह से यहाँ निषेचन की क्रिया होती है। तो निषेचन भी दो तरह का होता है। तो निषेचन के क्रम में स्त्री के अंडाणु और नर या पिता के शुक्राणु का संलयन होता है और नई संतति के लक्षण अपने माता पिता से पाए जाते हैं कि जैसे होते हैं, जिसे वंशानुगत कहते हैं। जैसे कई बच्चे जो होते हैं वो अपनी माँ या बाप जैसे होते हैं, उनकी शक्ल के होते हैं, उनका रंग रूप उन्हीं पे जाता है। तो यह निषेचन आंतरिक निषेचन कहलाता है। तो आंतरिक निषेचन में क्या होता है, वह निषेचन जो मादा के शरीर के अंदर होता है उसे आंतरिक निषेचन कहते हैं। तो आंतरिक निषेचन मनुष्य में गायें, कुत्ते, मुर्गी आदि जंतुओं में यह निषेचन होता है, उसे हम आंतरिक निषेचन कहते हैं। और जो निषेचन शरीर के बाहर होता है उसे हम बाह्य निषेचन कहते हैं। तो उसके बाद हम आगे पढ़ेंगे दूसरी वीडियो में। तो इसमें देखो, अनेक जंतुओं में निषेचन की क्रिया मादा जंतु के शरीर के बाहर होती है। इन जंतुओं में निषेचन जल में होता है, जैसे मछली होते हैं, मेंढक के होते हैं, इनमें निषेचन जो है शरीर के बाहर होता है, इसे हम बाह्य निषेचन कहते हैं, जैसा ये चित्र में भी दिखाया गया है। तो इसमें देखो, नर और मादा एक साथ पानी में अंडे देते हैं और मुर्गी के अंडे की तरह मेंढक के अंडे कवच से ढके नहीं होते, अपेक्षाकृत बहुत कोमल होते हैं। जेली की एक परत अंडों को एक साथ रखती है और उनकी सुरक्षा भी करती है। तो मादा जैसे ही अंडे देती है तो नर उस पर शुक्राणु छोड़ देता है। प्रत्येक शुक्राणु अपनी लंबी पूंछ की सहायता से जल में इधर उधर तैरते रहते हैं और शुक्राणु अंड कोशिका के संपर्क में आते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप निषेचन होता है। इस प्रकार का निषेचन जिसमें नर एवं मादा युग्मक का संलयन मादा के शरीर के बाहर होता है, उसे बाह्य निषेचन कहते हैं। तो बाह्य निषेचन मछली, स्टार फिश या जलीय प्राणियों में होता है। तो इस प्रकार हमने आंतरिक निषेचन और बाह्य निषेचन पढ़ा। तो आपने ये ध्यान से सुना है। Thank you.